Hello dosto, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ, मैं जैसे ही camera को ओपन किया दोस्तों, कुछ camera में प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं दिखा देता हूँ किस प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा है। यहाँ camera ओपन करते हैं, ये देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार का लिखा हुआ आ रहा है, can not connect to the camera, please make sure to close other apps that may use camera और flashlight. कुछ इस प्रकार का लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों। इसे आप कैसे fix कर सकते हैं, इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही आसानी तरीके से। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में देख लेते हैं कि इस प्रकार का प्रॉब्लम कैसे आता है और इसे कैसे ठीक कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही आसानी तरीके से। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ देखिए दोस्तों वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से क्लिक कर देना है दोस्तों। और उसके बाद यहाँ घंटी का निशान दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ ऊपर में ऑल कर देना है दोस्तों, और वीडियो को भी लाइक कर देना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि इस प्रकार के प्रॉब्लम कैसे आता है। दोस्तों कभी-कभी होता है कि हमारे मोबाइल में रैम कम हो जाने के कारण और जगह कम हो जाने के कारण इस प्रकार के प्रॉब्लम आता है दोस्तों। दूसरा कारण होता है कि कभी हम थर्ड पार्टी ऐप्स कोई डाउनलोड कर लेते हैं तो उस ऐप्स का बैकग्राउंड हमेशा चलते रहता है दोस्तों, इस कारण से इस प्रकार के प्रॉब्लम आता है दोस्तों। इसे कैसे ठीक कर सकते हैं दोस्तों, बहुत ही आसानी तरीके से। उसके लिए यहाँ देखिए दोस्तों, इस पर क्लिक कर देना है, यहाँ इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ सबको हटा देना है दोस्तों। इस प्रकार से सबको हटा लेना है। उसके बाद सेटिंग ओपन कर लेना है। तो चलिए दोस्तों सेटिंग ओपन कर लेते हैं। यहाँ इस प्रकार से सेटिंग ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ ऐप्स में आ जाना है दोस्तों। तो चलिए हम ऐप्स खोज लेते हैं दोस्तों। यहाँ देखिए दोस्तों ऐप्स, ऐप्स पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से ऐप्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे आ जाना है दोस्तों, हमको camera खोज लेना है। ये देखिए दोस्तों हमारे पास camera आ गया है। अगर आपके में नहीं आ रहा है तो यहाँ यहाँ ऊपर में क्लिक करके शो सिस्टम पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ दिखाई देगा दोस्तों। तो चलिए हम क्लिक कर लेते हैं camera में। यहाँ camera पर क्लिक कर देना है। जैसे ही camera पर क्लिक करोगे दोस्तों कुछ इस प्रकार से इसका इंटरफेस दिखाई देगा। हाँ देखिए दोस्तों ऊपर में दिखाई दे रहा है स्टोरेज। तो चलिए हम स्टोरेज पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ देखिए दोस्तों हमारे सामने दो ऑप्शन आ गए हैं, clear data and clear cache. तो यहाँ सबसे पहले क्लियर डाटा पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लियर डाटा पर क्लिक कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद ओके कर देना है दोस्तों। बैक आ जाना है दोस्तों यहाँ। उसके बाद परमिशन पर क्लिक कर देना है दोस्तों। तो सबको अलाउ कर देना है, इस प्रकार से सबको ऑन कर देना है। उसके बाद बैक आ जाना है दोस्तों।
यहाँ आप चेक कर सकते हैं दोस्तों आपका camera ठीक हुआ है कि नहीं। फिर भी camera ठीक नहीं हुआ है दोस्तों तो आप मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर सकते हैं। रिस्टार्ट कैसे करते हैं दोस्तों, तो चलिए मैं दिखा देता हूं दोस्तों रिस्टार्ट कैसे करते हैं। उसके लिए यहाँ यहाँ पावर बटन को दबाए रखना है कुछ देर के लिए। तो चलिए हम उसके बाद यहाँ देखिए दोस्तों रिस्टार्ट का ऑप्शन आ गया है, इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों मैं इसमें वीडियो बना रहा हूँ इसलिए रिस्टार्ट नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, आप रिस्टार्ट कर लेना। उसके बाद फिर देखना है दोस्तों आपका मोबाइल ठीक हुआ है कि नहीं। अगर फिर भी ठीक नहीं हुआ है दोस्तों तो बस एक ही रास्ता बचता है दोस्तों, आप मोबाइल को एक बार रीसेट कर देना है। रीसेट कैसे करना है दोस्तों आप वीडियो देखकर सीख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके बहुत ही आसानी तरीके से अपने मोबाइल को रीसेट कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों रीसेट करने के बाद आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर फिर भी ठीक नहीं हो रहा दोस्तों तो आप हार्डवेयर में प्रॉब्लम हो सकता है, आपको एक बार सर्विस सेंटर ले जाके दिखाना पड़ेगा दोस्तों। आपका camera भी ख़राब हो सकता है या flashlight flashlight ख़राब हुआ तो इस प्रकार का एरर आता है दोस्तों, तो एक बार सर्विस सेंटर ले जाके दिखाना पड़ेगा दोस्तों। बस इतना है दोस्तों। तो आशा करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। नीचे comment करके बताना दोस्तों यह वीडियो कैसे लगा। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।